राजगढ़ वासियों, आज करवा चौथ का दिन है और करवा चौथ के दिन मैं आपको rajgarh jile ki एक ऐसी धर्म पत्नी की कहानी सुनाने जा रहा हूं जिन्होंने अपने पति की जान बड़ी बहादुरी से बचाई है। जब दूर दूर तक रिश्तेदारों ने पति की जान बचाने के लिए मुंह फेर लिया था, तब पत्नी ने अपनी बहादुरी दिखाई और अपने पति को एक नया जीवन दिया। ये कहानी बड़ी ही दर्दनाक कहानी है। इस कहानी से आपको प्रेरणा भी मिलेगी, आपको सीख भी मिलेगी और आपको इस कहानी को सुनने में मजा भी आएगा। नमस्कार स्वीकार कीजिएगा। मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप MHARO RAJGARH का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये कहानी सच्ची घटना पर आधारित है। ये कहानी है ब्यावरा के पुरुषोत्तम शर्मा और उनकी धर्म पत्नी प्रिया शर्मा की। प्रिया शर्मा और पुरुषोत्तम शर्मा ये दोनों पति पत्नी ब्यावरा शहर में ही रहते हैं और पुरुषोत्तम शर्मा जो है कथावाचक है, भागवत कथा करते हैं और भागवत कथा से अपने जीवन का जो है वो गुजारा कर रहे थे और दूसरों के जीवन में भी रस भर रहे थे, क्योंकि भागवत कथा जाहिर सी बात है जो भी सुनता है उसका जीवन आनंदमय हो जाता है। तो भागवत कथा पुरुषोत्तम शर्मा सुनाते थे और प्रिया शर्मा गृहिणी थी। ये दोनों ब्यावरा शहर में रहते थे और बड़ी हंसी खुशी से इनका जीवन चल रहा था। लेकिन कोरोना काल आया, फिर कोरोना काल में कोविड की वैक्सीन सभी को लगी थी, आप सभी जानते हैं। कोरोना काल में कोविड की वैक्सीन सभी को लगी और पुरुषोत्तम शर्मा ने भी कोरोना की वैक्सीन लगवाई। उसके बाद में उनके शरीर में कुछ दिक्कत होने लगी और दिक्कत इतनी भयानक थी कि पुरुषोत्तम शर्मा ने लाख इलाज करवा लिए। वे सबसे पहले ब्यावरा के सिविल अस्पताल में गए, ब्यावरा के लोकल डॉक्टरों से उन्होंने इलाज करवाया, ब्यावरा के कई मेडिकलों से उन्होंने जो है पेन किलर वगैरह खाई, लेकिन उनको आराम नहीं लगा और लगातार वो परेशान थे। तो ब्यावरा के सिविल अस्पताल से फिर उन्हें भोपाल रेफर किया गया। भोपाल में पता चला कि उनकी किडनी में इन्फेक्शन है और किडनी में इन्फेक्शन है तो फिर वो इन्फेक्शन जो है चौथे स्टेज पर उस समय था। तो फिर पता चला, नहीं भोपाल में केवल उन्हें ये पता चला था कि किडनी का इन्फेक्शन है। फिर उनके किसी करीबी रिश्तेदार से बोला कि भैया, जिनको मेडिकल का ठीक ठाक नॉलेज था, कि किडनी का इन्फेक्शन डॉक्टर ने बताया है, अब क्या करना चाहिए। तो फिर भोपाल से उनके रिश्तेदार की सलाह पर वे अहमदाबाद गए। अब भोपाल से जब अहमदाबाद जा रहे थे तब उन्हें पागलपन के दौरे भी पड़ने लगे उज्जैन के पास में, और ट्रेन में ही ट्रेन में ही पुरुषोत्तम शर्मा जी की इतनी हालत खराब हो गई थी कि उनको पागलपन के दौरे पड़ने लगे।
और फिर अहमदाबाद के अस्पताल में जब वो गए तो डॉक्टरों ने बोला कि भैया जो किडनी का इन्फेक्शन है वो इतना ज़्यादा फैल गया है कि चौथे स्टेज में ये इन्फेक्शन चला गया है, अब इनकी किडनी को ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा, यानी कि दोनों किडनियां इनकी खराब हो चुकी है, अब इनको किडनी देना होगी। अब जब डॉक्टर ने रिश्तेदारों से पूछा तो पुरुषोत्तम शर्मा जी के भाई बहन ने भी मना कर दिया, भाई बहन ने भी किडनी देने से मना कर दिया। भाई बहन छोड़िए, दूर का रिश्ता मान लेते हैं, माता पिता ने भी बोल दिया कि हम किडनी नहीं दे सकते। जबकि अगर दोनों किडनी खराब है तो डॉक्टर की सलाह पर अगर डॉक्टर चाहे तो पूरा शरीर का चेकअप करके एक किडनी किसी की ले सकता है और किसी की जान बच सकती है। लेकिन भाई बहन और माता पिता इन इन चारों ने, जो गहरे रिश्तेदार होते हैं, जो बिल्कुल करीबी रिश्तेदार होते हैं, अपनों अपनों का जो खून होता है, भाई बहन और माता पिता, इन लोगों ने मना कर दिया कि भैया हम किडनी नहीं दे सकते, हो सकता है कि हम किडनी दे और हमारी भी जान चली जाए, तो किडनी देने से इन चारों ने मना कर दिया। उसके बाद में पत्नी, जिनका नाम प्रिया शर्मा है, प्रिया शर्मा से डॉक्टर ने पूछा कि क्या आप अप-, आपके पति को किडनी देना चाहेंगी? तो प्रिया शर्मा ने आगे रहकर कहा कि हाँ डॉक्टर साहब, मैं मेरे पति की को किडनी दे करके एक किडनी दे दूंगी तो मेरे पति की जान बच जाएगी। और फिर प्रिया शर्मा ने आगे रह करके अपने पति को किडनी दी और बाकायदा अपने पति की जान बचाई और दोनों आज खुशहाली में अपना जीवन जी रहे हैं। आप सोचिए कि ये कितना हिम्मत वाला काम है। karvachauth पर ये कहानी इसलिए दैनिक भास्कर ने भी इसको चलाया है, हम उनको भी क्रेडिट देना चाहेंगे। मनीष सोनी जी जो दैनिक भास्कर के रिपोर्टर हैं, हमारे सीनियर हैं, हम उनसे बहुत कुछ सीखते हैं। तो प्रिया शर्मा जो है, उन्होंने धर्म पत्नी का जो किरदार निभाया है, कहने को पत्नी, पत्नी नहीं हो जाती और कहने को पति पति भी नहीं हो जाता। जब गहरा संकट हो, जब जान पर पड़ी हो कि भैया अगर कोई नहीं होगा तो फिर जान ही चली जाती इंसान की, उस समय पर जिसको हम ब्याह करके दूसरे घर से लेकर आते हैं, उस लड़की ने अपने पति की जान बचाई और अपनी किडनी दे दी, एक किडनी दे दी। किडनी देने में भाई साहब इत, इतना वो लगता है ना कि किडनी ही तो दी है। अरे जब डॉक्टर पूछता है, जब डॉक्टर बोलता है कि भाई साहब आपको जिंदगी भर एक किडनी के सहारे रहना पड़ेगा, तब अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाते हैं। जैसे भाई बहन और माता पिता के पसीने छूटे और उन्होंने कदम पीछे लिया। तो प्रिया शर्मा ने ये बहादुरी दिखाई और प्रिया शर्मा ने अपना जो पति धर्म है, पतिव्रता धर्म जिसको बोलते हैं, वो उन्होंने निभाया और पुरुषोत्तम शर्मा को एक किडनी देकर के उनकी जान बचाई। मैंने कहा, शुरुआत में कहा कि, कहा था कि पुरुषोत्तम भाई साहब जो हैं भागवत कथा सुनाते हैं लोगों को, वो भागवत कथा सुनाते हैं, शायद इसीलिए उनको इतनी अच्छी धर्म पत्नी मिली। और इसी का फल है कि उनकी जो पत्नी जी है प्रिया शर्मा, वो इतनी बहादुर है कि अपने पति को तड़पता देख, अपने पति की कंडीशन खराब हो गई ट्रेन में, पागलपन के दौरे पड़ने लगे, तब भी उन्होंने उनका साथ नहीं छोड़ा। तब भी नहीं छोड़ा जब वो अस्पताल में थी, तब भी नहीं छोड़ा जब उनके पति की किडनी बदली जा रही थी, तो एक किडनी उनकी पत्नी के शरीर से निकालकर डॉक्टर ने ट्रांसप्लांट की और उसके बाद में बहादुर प्रिया शर्मा जी ने अपने पति पुरुषोत्तम शर्मा जी की जान बचाई। ये कहानी मैंने, मुझे पढ़ने में बहुत अच्छी लगी। ये कहानी आज के मौके पर सुनाने में मुझे लगा कि पति पत्नी में झगड़े वाले कई मीम्स आप देखते हैं, पति पत्नी में लड़ाई वाले कई जोक बनते हैं, लेकिन पति पत्नी के प्रेम वाले किस्से, वो भी सच्चे किस्से, बहुत कम देखने को मिलते हैं। मुझे लगा कि ये, ये जो कहानी है करवा चौथ के मौके पर आपको सुनानी चाहिए और ये सच्ची घटना पर आधारित कहानी है। और कहानी हम इसको इसलिए भी बोलते हैं कि भैया कुछ ऊंच नीच हमसे भी हो जाए, कुछ गलती हमसे भी हो जाए, लेकिन ये पूरी सच्ची घटना है। और इस तरह की सच्ची घटना अ, मुझे लगता है कि आज के दिन आप लोग इसे अगर शेयर करेंगे तो rajgarh jile के लोग भी प्रेरणा लेंगे, मध्य प्रदेश के लोग भी प्रेरणा लेंगे कि भैया अब इस तरीके का प्रेम होना चाहिए पति पत्नी का। तो बाकी आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।